Jagannath, जय श्री राम, जय जय श्री राम। एठी उपस्थिता भाई और भौणी मान को मोर नमस्कार। मां भंडार घरानी, मां मांझी घरानी और मां पेंड्रानी के चरणों में भी मैं आस्था पूर्वक नमन करता हूं। मैं सबसे पहले जो लोग बाहर धूप में तप रहे हैं, मैं सबसे पहले उनकी क्षमा मांगता हूं कि जगह बहुत छोटी पड़ गई और मैं देख रहा हूं जितने यहां है उससे पांच गुना लोग बाहर धूप में तप रहे हैं। जो लोग धूप में तप रहे हैं, मैं उनको विश्वास दिलाता हूं कि मैं आपकी तपस्या बेकार नहीं जाने दूंगा। आप जो तप कर रहे हैं, मुझे आशीर्वाद देने आए हैं, आपका ये प्यार, आपका ये आशीर्वाद मैं यहां का विकास करके मैं जरूर लौटाऊंगा। इस चुनाव में यहां हमारे साथी एम एल ए का भी चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे साथी एम पी का भी चुनाव लड़ रहे हैं। मैं चाहूंगा जो एम एल ए का चुनाव लड़ रहे हैं वो जरा आगे आ जाएं। जो एम एल ए का चुनाव लड़ रहे हैं वो आगे आ जाएं और जो एम पी का चुनाव लड़ रहे हैं वो भी आगे आ जाएं। एक मिनट। हाँ।
भारत माता की, भारत माता की। यहां कोरापुट और कालाहांडी से भी अनेक साथी आए हैं, माता बहनें आई हैं। मैं आप सभी का सिर झुकाकर अभिनंदन करता हूं। आपका ये उत्साह साफ साफ बता रहा है कि इस बार बीजेडी जाएगी, बीजेपी आएगी। उड़ीसा में पहली बार डबल इंजन सरकार, बीजेपी आएगी। उड़ीसा में पहली बार डबल इंजन सरकार। उड़ीसा रे प्रथम थर है डबल इंजन सरकार। Odisha को भाजपा का पहला सीएम मिलेगा। और ये भी लिख रही है, सीएम कौन बनेगा? यहां का, उड़ीसा का ही, उड़ीसा का बेटा या उड़ीसा की बेटी, वही सीएम बनेगा, कोई बाहर वाला नहीं बनेगा। जो उड़ीसा की मिट्टी, यहां की संस्कृति, उसको अपने माथ सिर माथे पर लगाकर चलेगा, वही भाजपा अपना पहला सीएम बनाएगी।
जो यहां की समस्या जानता है, जो यहां के समाधान जानता है, जो जनता से जुड़ा हो, भाजपा ऐसा सीएम देगी, ये मोदी की गारंटी है। और दिल्ली के लिए आपको क्या करना है, हिंदुस्तान की सरकार बनाने के लिए क्या करना है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार उड़ीसा और दिल्ली में डबल इंजन की सरकार odisha के विकास को नई गति देगी, यहां प्रगति लाएगी। और इसलिए मेरी प्रार्थना है, इस बार लोकसभा की सभी इक्कीस सीटों पर कमल खिले। खिलेगा कमल सभी इक्कीस सीटों पर। और विधानसभा में भाजपा को, बीजेपी को बम्पर जीत मिले, ताकि odisha को नई ऊर्जा मिले, नया नेतृत्व मिले। साथियों, आप लिख लीजिए, लिख लेंगे, याद रखेंगे, जरा सबके सब बताओ, लिख लेंगे? आप लिख लीजिए, चार जून, हाँ चार जून, चार जून को बीजेडी सरकार की एक्सपायरी डेट है। और मैं आज यहां क्यों आया हूं? मैं आप सबको निमंत्रण देने के लिए आया हूं।
चार जून को बीजेडी सरकार की एक्सपायरी डेट है और दस जून को भाजपा के मुख्यमंत्री के शपथ समारोह की डेट है। और मैं आपको भुवनेश्वर में भाजपा के सरकार के शपथ समारोह का निमंत्रण देने के लिए यहां तक आया हूं। और मुझे पक्का विश्वास है कि जिन लो, जिन लोगों ने जैसे राम मंदिर का निमंत्रण ठुकरा दिया ना, आप लोग नहीं ठुकराएंगे, मुझे पूरा पता है। आप लोग जरूर मोदी के निमंत्रण को स्वीकार करेंगे। साथियों साथियों कल उड़ीसा भाजपा ने बहुत ही शानदार बहुत ही शानदार संकल्प पत्र जारी किया है, मैनिफेस्टो जारी किया है। और इसके लिए उड़ीसा भाजपा के सभी लोग बहुत बहुत बधाई के पात्र हैं। भाजपा के संकल्प पत्र में उड़ीसा के तेज विकास की, आपके सपनों को पूरा करने की इच्छा शक्ति है। खास करके मेरी माताओं बहनों के लिए, उड़ीसा की महिलाओं के लिए ये जो सुभद्रा योजना लाए हैं ना, ये तो अद्भुत है। ये सुभद्रा योजना ये हमारे उड़ीसा की माताओं बहनों की जिंदगी बदल देगी, ये मोदी की गारंटी है। केंदु पत्र संग्राहकों को बोनस हो, देश के प्रमुख शहरों में ओडिया समुदाय भवन का निर्माण हो, बुजुर्गों को पेंशन हो और odisha के युवाओं को रोजगार के नए अवसर हो। भाजपा के संकल्प पत्र में एक से बढ़कर एक गारंटी दी गई है। यहां भाजपा की सरकार बनते ही इन पर तेजी से काम शुरू हो जाएगा। सज्जन, आप तस्वीर लेके आए हैं, मैं आपका आभारी हूं। आप नीचे रखिए, पीछे परेशान हो रहे लोग। आप नीचे रख दीजिए, इसको नीचे रख दीजिए। मैंने देख लिया भाई, आपको भी देख लिया, तस्वीर भी देख ली। लोग पीछे परेशान हो रहे हैं। धन्यवाद, धन्यवाद। साथियों, odisha के लोगों में दम भी है और जज्बा भी है, लेकिन मुझे ये देखकर दुख होता है कि बीजेडी सरकार ने आपको सही अवसर नहीं दिया। मोदी जी जो योजनाएं बनाता है उसको बीजेडी सरकार ने लागू नहीं होने दिया। जो लागू हुई उनमें बीजेडी ने अपने भ्रष्टाचार का ठप्पा लगा दिया। मोदी ने मुफ्त चावल की योजना शुरू की, क्यों? ताकि odisha के किसी भी गरीब मां के बच्चे को भूखा न सोना पड़े, गरीब का चूल्हा जलता रहना चाहिए। लेकिन बीजेडी सरकार ने इसमें भी घोटाला कर दिया। साथियों, मोदी ने पूरे देश में आयुष्मान योजना शुरू की। इससे आप देश में कहीं भी रहे पांच लाख रुपए तक मुफ्त इलाज मिलता है। लेकिन बीजेडी सरकार ने इसको भी लागू नहीं किया। साथियों, मेरे लिए तो आप सब आप सब मोदी ही है।
और इसलिए आप गांव-गांव में जाकर गारंटी देना कि उड़ीसा में अब बीजेडी की गड़बड़ियां नहीं चलेगी, यहां भाजपा सरकार बनेगी और उन्हें मोदी की हर योजना का पूरा पूरा लाभ मिलेगा। साथियों, आपके पड़ोस में ही छत्तीसगढ़ है, वहां पंद्रह साल बीजेपी की सरकार रही। हाल में ही वहां के लोगों ने फिर से भाजपा को भारी बहुमत से चुन लिया और आज छत्तीसगढ़ की सरकार एक आदिवासी मुख्यमंत्री, आदिवासी बेटा उस सरकार को चला रहा है। बीजेपी छत्तीसगढ़ को संभाल रही है। वहां धान किसानों से बड़ी मात्रा में धान खरीदा जाता है। धान किसानों को रिकॉर्ड पैसा भी दिया जाता है। यहां नबरंगपुर से तो छत्तीसगढ़ पचास साठ किलोमीटर की दूरी है, वहां भाजपा सरकार तीन हजार एक सौ रुपया, सुनिए, तीन हजार एक सौ रुपया प्रति क्विंटल पर धान खरीद करती है, जबकि यहां उड़ीसा में धान की खरीद सिर्फ दो हजार एक सौ रुपये में होती है। इसलिए उड़ीसा भाजपा ने घोषणा की है कि यहां बीजेपी की सरकार बनने के दूसरे ही दिन तीन हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल धान खरीदा जाएगा। बोलो भारत माता की। बोलो, बढ़िया काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? आपको भरोसा है कि नहीं है? हर किसान को फायदा होगा कि नहीं होगा? ये मोदी की गारंटी है कि नहीं है? साथियों, छत्तीसगढ़ में केंदु पत्र की भी बड़ी खरीद छत्तीसगढ़ में होती है, लेकिन ओडिशा में क्या हाल है? यहां स्थिति बहुत खराब है और इसलिए ओडिशा बीजेपी ने, ओडिशा भाजपा ने केंदु पत्र का दाम बढ़ाने और केंदु पत्र संग्राहकों को बोनस देने की घोषणा की है। आप लोग खुश हैं? खुश हैं? बोलिए जय जगन्नाथ। साथियों, यहां इतना विशाल इंद्रावती बांध है, लेकिन नबरंगपुर और कोरापुट के परिवारों को बहुत लाभ नहीं मिल पाता। किसानों को पानी भी पर्याप्त नहीं मिलता, जबकि पड़ोस में छत्तीसगढ़ में किसान साल में तीन तीन फसलें तक लेते हैं, यानी खेती चौपट, रोजगार चौपट। यहां के नौजवानों को रोजगार के लिए दूसरे राज्यों में जाना पड़ता है। यहां कपास किसान परेशान है, यहां गन्ना किसान परेशान है, यहां मक्का उगाने वाले छोटे किसान परेशान है। और बीजेडी पच्चीस साल में आपकी मुश्किलें कम नहीं कर पाई। मुझे बताइए, जो आपके लिए कुछ करे नहीं, उनकी आपको जरूरत है क्या? कोई जरूरत है क्या? अब एक मिनट भी ऐसे लोगों को रहने देना चाहिए क्या? तो एक बार भाजपा को मौका दीजिए। और मैं आपको कहता हूं, पांच साल में, पांच साल में ये मोदी की गारंटी है, उड़ीसा को हम नंबर वन बना देंगे। भाजपा आपकी हर समस्या का समाधान करेगी। भाजपा के लिए आपका कल्याण ही सर्वोपरि है। इसलिए मुझे विश्वास है odisha का विकास होगा, होगा, होगा। बोलो जय जगन्नाथ। एथी पाई मोर विश्वास ଓଡ଼ିଶାର ବିକାଶ ନିଶ୍ଚୟ होवे।
भाइयों और बहनों, आपने मोदी के दस साल के सेवा काल को देखा है। आपने ही प्रचंड बहुमत से मोदी को सेवा करने का अवसर दिया है। इन दस सालों में मोदी ने क्या किया? मोदी ने आदिवासी कल्याण का बजट पांच गुना बढ़ाया। मोदी ने आदिवासी क्षेत्रों में एकलव्य आवासीय विद्यालयों की संख्या चार सौ पहुंचाई। मोदी ने वन धन केंद्र योजना शुरू की। मोदी ने एससी एसटी आरक्षण को दस साल और आगे बढ़ाया। केंद्रीय मंत्रिमंडल में साठ प्रतिशत मंत्री एससी एसटी ओबीसी के बनाए। और सबसे बड़ी बात, देश को पहला पहला आदिवासी राष्ट्रपति देने का सौभाग्य भी बीजेपी को मिला। उड़ीसा की एक बेटी आज देश की राष्ट्रपति है। ये आपके लिए ही नहीं, पूरे देश की मातृशक्ति के लिए गौरव की बात है। एक सौ चालीस करोड़ के देश को आज उड़ीसा नेतृत्व दे रहा है। भाई और बहनों, यहां बहुतों को याद नहीं होगा, चार दशक पहले, चालीस साल पहले एक प्रधानमंत्री उड़ीसा आए थे। चालीस साल पहले, अब आपको याद हो गया होगा कौन आए थे। उन्होंने कहा था कि मैं दिल्ली से एक रुपया भेजता हूं, गरीब तक सिर्फ पंद्रह पैसा पहुंचता है, यानी सौ में से पचासी पैसा ये कांग्रेस का पंजा लूट लेता था। आपने इस सेवक को अवसर दिया। मैं तो गरीब मां का बेटा हूं, तो मुझे गरीब गरीब का दर्द समझ आता है। मैंने कहा मैं रुपया एक भेजूंगा, एक पाई भी किसको खाने नहीं दूंगा।
और जो खाएगा वो जेल जाकर के खाना खाएगा, जेल की रोटी चबाएगा। आपने देखा होगा, अभी घर जाओगे तो टीवी पे देखना, आज यहां पड़ोस में झारखंड में नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं, नोटों के पहाड़। लोगों का चोरी किया माल पकड़ रहा है मोदी वहां। अब मुझे बताइए, मैं चोरी बंद कर दूं, इनकी कमाई बंद कर दूं, इनकी लूट बंद कर दूं, तो मोदी को गाली देंगे कि नहीं देंगे? देंगे कि नहीं देंगे? लेकिन गाली खा करके मुझे काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आप मुझे बताइए, मुझे आपकी पाई पाई बचानी चाहिए कि नहीं बचानी चाहिए? आपके हक का पैसा बचाना चाहिए कि नहीं बचाना चाहिए? और इसलिए मोदी ने जनधन खातों, आधार और मोबाइल की ऐसी त्रिशक्ति बनाई कि गरीबों का पैसा लूटना बंद हो गया। अब घर बनाने का पैसा सीधा आपके खाते में, गैस का पैसा सीधा आपके खाते में, मनरेगा का पैसा सीधा आपके खाते में, किसान सम्मान निधि का पैसा सीधा आपके खाते में, यानी सबको लाभ, सीधा लाभ, कोई भेदभाव नहीं। और ये मोदी की गारंटी है। ଏହା ହେଉଛି ମୋଦିର ଗାରଣ୍ଟି। साथियों, मोदी आदिवासियों में भी जो सबसे पिछड़े हैं उनका भी ध्यान रख रहा है। पिछले वर्ष पंद्रह नवंबर को मैंने भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर पीएम जनमन योजना शुरू की। इस योजना पर चौबीस हजार करोड़ रुपया खर्च किए जा रहे हैं। चौबीस हजार करोड़ रुपया। उड़ीसा में बड़ी संख्या में अति पिछड़ी आदिवासी जनजातियां रहती है। अब इन अति पिछड़ी आदिवासी जनजातियों का भी तेज विकास होगा। भाई और बहनों, मोदी का मंत्र है विकास भी विरासत भी।
odisha तो हजारों वर्ष की हमारी विरासत की भूमि है। मोदी odisha की इस विरासत को पूरी दुनिया को बता रहा है। आपको ध्यान होगा, जी ट्वेंटी के लिए दुनिया भर के बड़े ताकतवर नेता दिल्ली आए थे। मैंने तब वहां एक बहुत बड़ा कोणार्क चक्र के सामने सबकी फोटो खिंचवाई। सबने मुझे पूछा ये क्या है? मैंने गर्व से कहा ये मेरा odisha है। और आज दुनिया के सब बड़े नेताओं के घर में ये हमारे odisha के कोणार्क चक्र की तस्वीर लटकती है। ये है मोदी का कमाल। और मोदी ने जैसे काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का निर्माण किया, मोदी जैसे राम मंदिर क्षेत्र को भव्य बना रहा है, वैसे ही मोदी जगन्नाथ जी के क्षेत्र को भी भव्य बनाएगा। ये मोदी की गारंटी है। बोलो जय जगन्नाथ। साथियों, यहां तेरह मई को वोटिंग है। यहां मंच पर मेरे साथ विधानसभा के अनेक उम्मीदवार हैं। आपको इन सबको अपना एमएलए बनाना है, क्योंकि मुझे भुवनेश्वर में भाजपा की सरकार बनानी है। और इनके साथ ही नवरंगपुर से हमारे साथी बलभद्र मांझी जी, कालाहांडी से हमारी छोटी बहन मालविका जी और कोरापुट, हाँ, तो हमारे तीन साथी यहां पर मैदान में है। तो इन सबको हमें इन हमारे तीनों साथियों को आपने लोकसभा में जीत करके मेरी मदद के लिए भेजना है। आप कमल पे बटन दबाएंगे ना, वो सीधा का सीधा मोदी को मिलेगा। तो कमल पे बटन दबाएंगे ना, ज्यादा से ज्यादा मतदान करेंगे, घर घर जाएंगे, घर घर जाएंगे, पोलिंग बूथ जीतेंगे। अच्छा, मेरा एक और काम करेंगे? कमाल हो यार, चुनाव की बात करती हो तो जवाब देते हो, मेरा काम बोला तो आप चुप हो गए। मेरा एक काम करोगे? पूरी ताकत से बताओ, मेरा एक काम करोगे? ये चुनाव का नहीं है, करोगे? ये इन लोगों के लिए नहीं, मेरे लिए है, करोगे? पक्का करोगे? तो एक काम करना, यहां से जाने के बाद ज्यादा से ज्यादा परिवारों को मिलना और मिलकर के कहना कि मोदी जी आए थे और मोदी जी ने आपको जोहार कहा है, जय जगन्नाथ कहा है। इतना मेरा बात कर लोगे? पक्का करोगे? बोलिए भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।